हेई, हलो वरण, देस साइट सौमिच शर्मा and we are going to taste this curve अगर आप नए हैं शनल पे, subscribe कर लिजे and if you are new here, consider subscribing and press the bell icon to receive all the notifications so let's get started now we are going to trace this curve this is a very important curve देखे हर curve important है, मैं किसको किसको बोलू, कौन important है, कौन नहीं important है so curve tracing में कुछी questions है ऐसे जिन में लोग फस्ट जाते हैं है जिसमें गॉंसेट वीक होते हैं लोगों के concept बोले तो अगर आपको tracing का concept जानना तो मेरी प्लेलिस में जा सकते हैं पुराने वडियो देख सकते हैं सो लेट्स स्टार्ट पहला पॉइंट देख में च्चेक करेंगे चेक करते हमों कर्कों ट्रेस करने के लिए कि स понять हैं निकि जो किसके बाट सेमेट्री है, देख लेते हैं, अगर हम x की जगा माइनस x डालेंगे, और y की जगा माइनस y डालेंगे एक साथ, तो भी कर्व में कोई effect नहीं पड़ेगा, ठीक है, लेकिन अगर अलग अलग डालेंगे, माले जे सिर्फ x की जगा माइनस x डालेंगे, तो कर् ठीक है, और अगर y की जगा माइनस y ही सिर्फ डालेंगे, तब भी कर्व चेंज नहीं हो, यानि कि x और y दोनों को ही चेंज कर दें, ठीक है, तब भी कर्व पे कोई भी effect नहीं पड़ेगा, चेंज करने को मतलब, x की जगा माइनस x, और y की जगा माइनस y, sorry for the background disturbance, तो अब अगर x की जगा और y की जगा दोनों को हम साइन चेंज करते हैं, तब भी कर्व पे कोई effect नहीं पड़ रहा है, यानि कि समिटर कर्ट बहा हूँ बोथ axis, ठीक, now origin चेक करते है, origin, curve में 0,0 डालेंगे, यानि x की जगा 0, y की जगा 0, तो हमारा curve 0 हो जा रहा है, इसका मतलब pass through origin, ठीक है, ये point चेक होगे, यानि कि curve हमारा origin से pass कर रहा है, now, if the curve is passing through origin, then the tangent at origin, there will be tangent at origin, अगर कुछ ही origins पास कर रही है, तो उस पे tangent होगी, तो tangent है, origin निकालने के लिए हम लोग क्या करते है, least degree term का हम लोग 0 को equal करते है, now देखते हैं, इसमें least degree term find करने के लिए पहले curve को solve क करेंगे, ये y square और x square का अंदर multiply करेंगे, तो देखें, कुछ ऐसा नजारा होगा, ठीक है, now इसमें से least degree term कौन से, ये ये वाली, नहीं, ये least degree term नहीं है, यहां देखें, x की power 4 है, और यहां पर देखें, ये least degree term है, यहां पर देखें, यह भी x की power 4 है, ठीक है, अब कुछ लोग करेंगे, यहां पर x की power 4 कहा है, ये तो x square है, y square है, देखें, टोटल term की power degree जो है, 4 हो गई, यह आप लोग अभी नहीं समझें को सकता है, कुछ लोग आप थोड़ा concept weak हो, इस वाइस नहीं समझ भाए, हाँ, तो least degree term क्या है, ये वाली, और ये वाली, तो इन दोनों क हम एक साइड लिया है, देखें, हमने एक साइड लिया है, और equal to zero कर दिये, तो देखिए, यहां समय क्या मिला, a square तो हट जाएगा पूरा, तो y equal to minus x मिलेगा, y equal to plus x मिलेगा, आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो यह हमारी tangent मिल गई हमें, ठीक है, सॉरी, हाँ, सॉरी, tangent at origin मिल गई, अब minus x line और plus x line आपको draw करना आता है, यह देखिए, हमारा, यह क्या है, यह plus x line है, और यह minus x line है, ठीक, तो यह तो आप लोग अच्छे साथा है, शुरुआत सही बढ़ते हैं, now intersection with the coordinate axis, यह जो कर्व है, यह x axis को y axis को कहा पे cut कर रहा है, कैसे पता करेंगे, तो हम लो और x equal to a डालेंगे, तो क्या मिलेगा, a comma 0, और x equal to minus a डालेंगे, तो क्या मिलेगा, हमें मिलेगा, minus a comma 0, यह क्या है, when y equal to 0, when y equal to 0, देखिए, y equal to 0, यानि यह कहां से हो रहा है, यह इस equation में, अगर हम y equal to 0 कर देंगे, सोचे ज़रा, जीरो हो जाए, तो यह बूरा 0 हो ठीक है, समझदार के लिए इशारा गाफी, बच्चों के लिए गुबारा गाफी है, और यहां बच्चे तो पट नहीं रहे हैं, यहां पर higher classes को मैं बता रहा हूं, सिखा रहा हूं, so, now, asymptote, asymptote निकालते है, parallel to x-axis, ठीक है, x-axis से parallel asymptote निकालने के लिए, हम लोग क्या करते ह हैं, बल्कि asymptote निकालने के लिए, क्या करते हैं, highest degree term के coefficient को 0 को equal put करते हैं, तो x का highest degree coefficient जो है, x to power 4 था, उसको क्या है, minus 1, minus 1 को 0 को equal किया, ऐसा हो नहीं सकता, तो curve, sorry, asymptote does not exist, minus 1, 0 को equal का भी नहीं हो सकता, ठीक है, now parallel to y-axis देखेंगे हम लोग, तो क्या मिलेगा हमें, x equal to i-a ठीक है, x equal to i-a मिलेगा, ठीक है, तो x equal to i-a का मतलब क्या होगा, वहाँ पर something होगा, x square is equals to minus a, a आ जाएगा, हमारे पास, x equal to kya हो जाएगा, i-a, यानि iota a, और imaginary हम, imaginary खेल नहीं खेलने हैं, ठीक है, so does not exist, x equal to i-a, यानि imaginary asymptote नहीं चाहिए हमें, तो does not exist सिधा सिधा, ठीक निकालने के लिए हम कोई भी कर्व हो, हम लोग सबसे पहले y in terms of x find करते हैं, उसके बाद थोड़ा सा analysis करते हैं, देखिए, x equal to minus 2-a यहाँ पर डालेंगे, x equal to 2-a डालेंगे, तो y imaginary आ जाएगा, ठीक है, now इस तरीके से हम कर्व को trace करेंगे, अब देखिए, यह हमारा x line, यह minus x line, ठीक है, इस पर कोई asymptote नहीं थी, तो कर्व हमारा क्या है, origin पर ही cut कर रहा है, ठीक है, यह हमारी minus x line, तो कर्व y equal to 0 पर, देखिए, सबसे पहले कर् है, उसके बाद 1,0 पर, फिर कहा है, minus 1,0 पर, ठीक है, तीन जगा कर रहा है, तो कोई भी simple thinking लगा करके, यहाँ पर कर्व को trace कर सकता है, यह कर्व ऐसे जा रहा होगा, यह 1,0 पर cut किया, फिर एकर्व ऐसे जा रहा होगा, तो minus 1,0 पर cut किया, ठीक है, देखिए, यह tangent है, ठी X equal to 2A, sorry अभी आपको दिखा देता हूँ, इसका मतलब क्या होता है, भी बदाता हूँ, X equal to 2A, देखिए, यहाँ पर 2A यहाँ आएगा सम्थिंग, यहाँ पर कर्व है, नहीं है, लेकिन यहाँ इसलिए यहाँ यहाँ पर यहाँ इमेजनरी है, क्योंकि यहाँ तक कर्व यहाँ आएगा सब्सक्राइब कर दोफटन, बखाएब भूटार में इसलिए तो एनड़िए शूट कर सकते हैं, और दाव डिस्कृषिन चाहिए तो वट्सप गूरूप जोन कर सकते हैं, मझे इंस्सट्रागाम फॉलोग कर सकते हैं, थाइक यहाँ वाचिंग दोंट